नवश्कार SBT News में आपका स्वागत है और पीश्र इस वक्त जोदपूर बिकानेर जिले की बड़ी खबरें जोदपूर जिले के पिपाड वे बिलाडा नगर पालिका ध्यक्ष चुनाव में कोई उलट फेर देखने को नहीं मिला पिपाड में पूर्ण बहुमत हासिल कर चुकी कॉंग्रेस की सम्मू देवी वे बिलाडा में भाजपा के रूप सिंग सिर्वी पालिका ध्यक्ष चुने गए मतदान के बाद हुई गड़ना में सम्मू देवी के पक्ष में 24 वे भाजपा प्रत्याशी की पक्ष में 10 मत पड़े और वहीं बिलाडा नगर पालिका अध्यक्ष पर भाजपा की रूप सिंग सिर्वी को 25 मत मिले जबकि निर्दलिय प्रत्याशी को 10 मत मिले दिगानेर के कोड़ गेट थाना शेत्र में रविवार सुबै दो गुट आपस में भिड़ गये जिसमें कुछ लोगों ने गाडियों को भी काफी नुकसान पहुँचाया है पुलिस से मिली जानकारी के नुसार रिखब मैडिकल स्टोर के पास यह घटना हुई बताया जा रहा है कि भांग ठेके के विरोध में दो गुट आमने सामनी हो गए गाडियों में तोड़ फोड करने में एक हिस्ट्री शेटर का नाम सामनी आ रहा है फिलाल दोनों पक्षों के लोग पुलिस थाने पहुँच गए हैं और पुलिस मामले की जार्ज कर रही है आधर्श क्रेडिट कोपरिटिव सोसाइटी घोटाला से जुड़े 11 आरोप्यों को जोदपुर शहर की खाना फलसा पुलिस प्रोडक्शन वारंट पर जैपुर जेल से जोदपुर लेकर आई है सबी लोगों को कोट में पेश कर पांच को पुलिस अभिरक्शा में लिया गया है खाना फलसा थाने में इस सोसाइटी के खिलाफ 19 प्रकर्ण दर्श है थाना दिकारी दिनेश लखावत ने बताया कि समीर मोदी, विवेक पुरोहित, रोहित मोदी, भरत दास वैशनव, राजिश्वर सिंग, वैशनव लोडा, भरत मोदी, इश्वर सिंग, विरेंदर मोदी, प्रियंका लोडा इवं ललिता राच पुरोहित को गिरफतार कर ल मोके पर ही मोत हो गई, मरने वाले तीनों युवग गाजियाबाद के अलग-अलग हिस्से में रहते थे, यह सोलर प्रांट से जुड़ी किसी डील के समन्द में विकानेर आ रहे थे, हादसे के बाद से मीनी ट्रुक का ड्राइवर मोके से भाग गया, जोद्पुर जिले की बाप थाना पुलिस ने एक कार से साथ दश्मलव, पांच ग्राम समयक, चार किलो डोडा पाउडर और सतर हजार रुपे जप्त कर टोल करमचारी सही तीन व्यक्तियों को गिरफतार किया, जप्त मादक पदार्ट फलोदी में हिंडाल गोल गाउं से ह हनुमानगड ले जाया जा रहा था, ग्रामेंट पुलिस अधिक शक राहूल बारत ने बताया कि कार में सवार हनुमानगड में जंडा वाली निवासी जीवन राम राव वे मुहमद नजाव उफ पप्पु को हिरासत में लिया गया, इनसे पूश्ताश के बाद फलोदी मे हिंडाल गोल गाम निवासी अनिश खां को भी पकड़ लिया गया, बिकानेर में रविवार को कोरोना के नो नए केस मिले हैं, नए मरीजों के मिलने के बाद जिले में अक्टिव केस की संख्या सो से नीजे आ गई है, मुखे चिकिस साहिवम स्वास्ते अधिकारी डुक्ट जैपूर पीठ में कोरोना वाइरस संक्रमन के बढ़ते मामलों को देखते हुए, शीत काली नवकाश के बाद अब 4-8 जनवरी तक दोनों पीठ में वीडियो कॉन्फरेंसिंग के माद्यम से सुनवाई होगी, रजिस्ट्रार जनरल के और से जारी अधिसूचना के नुसार सबी पक्षकारों के स्वास्ते की सुरक्षा के लिए इस अवधी में विस्तार किया गया है। मुलत पूर के मंदोर तानाशेतर में रहने वाले सब इंस्पेक्टर मूल सिंग के मकान में चोरों ने सेंद लगाकर हजारों रुपे की गहने और नगदी पर हास साफ कर दिया। मूलत है मतोडा हाल विरिंदर नगर पूरों में रहने वाले सब इंस्पेक्टर मून सिंग जालोड जिले में पदस्थापित है तीन दिन पहले परिवार के लोग मतोडा गए हुए थे और इस बीच घर सुना था और यह चोरी हो गई किशोर नयाय अदिनियम के अंतरगत पजिकरत बाल बसेरा, चायल्ड केर हूम एवं बचपन बालिका ग्रहे गायतरी नगर का जीरा बाल करल्यान समीती द्वारा निरिक्षन किया गया निरिक्षन के दोरान समीती अध्यक्ष ड्रोक्त धनपत राज गुर्जर ने बच्चों से संस्तान में कोविड-19 को लेकर की व्यवस्ताओं के बारे में जानकारी प्राप्त की आरे वीर गल जोदपूर के तत्वाधान में काकेरी कांड के शहीद रामपरसाद बिस्मत असफाक उल्लाह खान ठाकु रोशन सिंग राजिंद्र लाहीडी की बलिदान दिवस पर गोरो पत रोड सित शहीद समारक पर श्रधांचली समारू हुआ कारिक्रम में शहर विधायक मनीशा पवार ने कहा कि ऐसे क्रांतिकारियों के बलिदान से ही भारत देश अनिकता में एकता के लिए पहचाना जाता है जैजराइन व्यास विश्रविद्याले की बीड अंतिम वर्ष की परिक्षाएं पांच जनवरी से होगी इसके अलावा LLB प्रथम वर्ष, तुटै वर्ष, BA, BBA, LLB, डिप्लोमा सहित अनिशेश रही अंतिम वर्ष की परिक्षाएं 15 जनवरी से आयुजित की जाएंगी परिक्षाओं की समय सारनी जल्द ही विश्रविद्याले की वेब साइट पर जारी की जाएंगी सामी विवेकानन Students Welfare Charitable Trust द्वारा साधना केंदर मनी द्वीप में महलक्षमी महाविद्याले प्रताप नगर में अध्यनरत 47 शात्राओं की शिक्षा हेतु 3,52,500 रुपे का चेक संसान के सचीब गोविर्धन सोनी को दिया गया रोटरेक्ट क्लब ओफ जोदपूर संसकार की ओर से जरुत मंदों में सर्दी से बचने के लिए कंबल तथा कुरुना महमारी से बचाव के लिए मास का वित्रन किया गया अध्यक्ष प्राची चोपडा वैसाचीव यशस्वीक कानू को ने बताया कि कलब के पदाधिकारियों ने सोजती गेट, पावटा, ओलंपिक सिनेमा रोड तथा टाउन होल के समीब फुटपात पर जीवन बसर करने वाले गरीब परिवारों में कंबल वैमास का वित्रन क जोदपूर पोलो सीजन में SH महराजा कप टूनामेंट का खिताब रजनीगंदा एचिवर्स टीम ने जीता, फाइनल मैच में रजनीगंदा एचिवर्स टीम ने एचिवर्स ओन टीम को तीन के मुकाबले आठ गोल कर पांच गोल से हराया, रजनीगंदा एचिवर्स टीम क और से पदनाथ सिंग ने पहले तीसरे चकर में एक एक गोल प्रताप सिंग कानोता ने पहले चकर में एक गोल किया फिलाल इस बुलेटिन में इतना ही और फिर हाजिर होंगे तमाम बड़ी खबरों के साथ SBT News के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें धन्यवार